Hello friends, Trade Learners channel पर आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम NIFTY 50 की CRASH HISTORY के बारे में देखेंगे। जो क्रैश जितनी भी बार हुआ है ना NIFTY 50 में, जब बड़ी करेक्शन आई है, ठीक है, बड़ी करेक्शन मतलब जैसे क्रैश हो जाता है STOCK MARKET, जैसा अभी हुआ है हमारे सामने, वैसी सिचुएशन जितनी बार आई है उसके बेसिस पे हम एक एवरेज तैयार कर रहे हैं। उस एवरेज से हमें ये पता चलेगा दोस्तों कि जब भी कभी फ्यूचर में अगले पाँच या दस साल में अगेन कोई क्रैश आती है तो हम जो है बॉटम पे जो है स्टॉक्स को बाई कर सकें। समझ पा रहे हैं आप? बॉटम पे, ऐसे बॉटम्स पे जो है, ऐसे लेवल्स पे हम अच्छे स्टॉक्स को बाई कर सकें, ठीक है, ताकि क्या है कि हमें भविष्य में जो है अच्छे रिटर्न्स मिल सकें, फास्ट रिटर्न्स मिल सकें। और किस सेक्टर में बाय करना है उस पर भी हम आगे भविष्य में इस तरीके की मैं वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में देखिए, मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि इस बारी जो करेक्शन आई है वो 40% के करीब की अराउंड अराउंड मोटी मोटी करेक्शन रही है, ठीक है। आप देख सकते हो कि ये एक 40% के अराउंड की करेक्शन रही है, जो कि ऑल टाइम हाई से 40% मार्केट करेक्ट हुआ है क्योंकि, ठीक है। अब चलिए दोस्तों थोड़ा पीछे चलते हैं बैकग्राउंड में और देखते हैं 2015 से 16 के बीच में भी एक बड़ी करेक्शन देखने को मिली थी। इसको क्रैश तो नहीं मान सकते, लेकिन है ना दोस्तों ये एक करेक्शन बहुत बड़ी थी, इसलिए इसकी इम्पोर्टेंस भी है, ठीक है। ये 23% से करेक्ट हुआ था मार्केट इस टाइम पे, ठीक है, ऑल टाइम हाई से 23% से करेक्ट हुआ था। इससे पहले दोस्तों चलते हैं तो दोस्तों देखने को मिलता है कि सन 2010 के आसपास से लेकर के हमको करेक्शन देखने को मिलती है 2012 जनवरी तक, ठीक है। तो दोस्तों ये करेक्शन भी 26% की करेक्शन रही है, ठीक है। इसके अलावा 2008 की मंदी तो बहुत ख़तरनाक मंदी थी दोस्तों, मतलब एक ही साल में जो है 2008 से लेकर 2009 तक में मार्केट 60% से करेक्ट हुआ है, आप देख सकते हो यहाँ पे। तो दोस्तों इन सब चीज़ों को देख के आपको क्या समझ आ रहा है, हर बारी करेक्शन अलग है। उस टाइम पे 60% से मार्केट करेक्ट हुआ था, इसके बाद में ये 26% से करेक्ट हुआ था, इसके बाद में 23% से करेक्ट हुआ था, लेकिन इस बार 40% से मार्केट करेक्ट हुआ है। तो दोस्तों मोटा मोटी जो बात बन के आती है, जो एक एवरेज बनता हुआ लगता है STOCK MARKET का, जब भी बड़ी क्रैश होती है, ठीक है, दो ही क्रैश हैं हमारे सामने अभी, दो बड़े क्रैश हैं ये, ठीक है।
और दूसरा क्रैश है ये वाला, कोविड नाइन्टीन की वजह से जो क्रैश आया है, ये जो क्रैश है ये दूसरा क्रैश है, ठीक है। तो इन दो क्रैश से जो एक एवरेज परसेंटेज बनता है वो चालीस पैंतालीस प्रतिशत बनता है, ठीक है दोस्तों। कितना परसेंट? फोर्टी फाइव परसेंट का, फोर्टी टू फोर्टी फाइव परसेंट पे इसका मतलब ये समझ आता है कि हमको STOCK MARKET में क्रैश आने पे ऑल टाइम हाई से फोर्टी टू फोर्टी फाइव परसेंट पे स्टॉक्स को बाई करना शुरू कर देना चाहिए, ठीक है। अगर हम फोर्टी फोर्टी फाइव परसेंट पर STOCK MARKET में जो है हम अगर ऐसे टाइम पे जो है स्टॉक्स को बाई करेंगे तो उसका फ़ायदा क्या होगा? उसका फ़ायदा दोस्तों यही होगा कि आपको जो रिटर्न मिलेंगे वो बहुत फास्ट होंगे, ठीक है, बहुत फास्ट रिटर्न मिलेंगे दोस्तों। आपने देखा होगा स्टॉक्स की प्राइसेस दुगनी हो चुकी है। जिसने बॉटम पे बाई किया होगा उसको अब तक जो है दुगना पैसा हो गया होगा उसका, ठीक है। तो बहुत कम टाइम में जो है आप तेज़ी से अपना पैसा बना सकते हो अगर आप इस तरह से बॉटम फिगर आउट करके रखते हो, ठीक है। आप जितने भी स्टॉक्स होंगे उन सबको जाके देखिए कितने शानदार रिटर्न दिए। ये टीसीएस का स्टॉक देखें आप, कितना शानदार रिटर्न दिया है, सोलह सौ से छब्बीस सौ तक हो चुका है ये स्टॉक। ये एक हैवी वेट स्टॉक है दोस्तों, इस वजह से आपको लग रहा होगा कि ये दुगना नहीं हुआ, लेकिन दोस्तों ऐसे कई सारे स्टॉक्स हैं जो अभी जो हैं अगर आपने बॉटम पे बाई किए होते हैं तो दोस्तों अब तक ही वो दुगने हो चुके हैं। अच्छी अच्छी कंपनियों के स्टॉक दुगने हो चुके हैं, ठीक है। कई स्टॉक्स ऐसे हैं तीन गुने, चार गुने, पाँच गुने हो चुके हैं। अगर आप एच सी एल टेक की बात करो, देखो एच सी एल टेक्नोलॉजी इस कंपनी की बात करते हैं, ठीक है। आपको देखने को मिलेगा दोस्तों ये कितना चार सौ रुपये से आठ सौ रुपये का हो चुका है, ठीक है, आठ सौ, आठ सौ पचास अच्छी प्राइस हो चुकी है। तो दोस्तों आपको समझ आ रही होगी मैं क्या बताना चाह रहा हूँ आपको। NIFTY 50 के इस एनालिसिस से मैं यही बताना चाह रहा हूँ कि जब भी आपको चालीस से जो है पैंतालीस प्रतिशत गिरावट दिखती है फ्यूचर कभी भविष्य में अगर क्रैश की फॉर्म में, तो आपको जो है स्टॉक्स को बाई करना है, बल्क में बाई करना है, मतलब अच्छी क्वांटिटी खरीदनी है, बड़े लेवल पे क्वांटिटी खरीदनी है। गिरते हुए मार्केट से डरना नहीं है, गिरता हुआ मार्केट हमेशा एक अच्छी अपॉर्चुनिटी लेके आता है, अच्छी शेयर्स को बाई करने की अपॉर्चुनिटी होती है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा इस वीडियो से। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी ये नॉलेज मिले दोस्तों और आपको बहुत कुछ सीखने को मिले। तो दोस्तों आपने वीडियो को एंड तक देखा, उसके लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।